सिटी माइक्रो एंटर्प्रेनर एवार्ड मेरे जिन्दगी में एक मील के पत्थर जैसा था सेवा की साहिता से मैं कहीं पहुंच तो गई हूँ अब उससे आगे बढ़ना है मुझे खत आया कि हजार लोगों में से चुनी गई हूँ मुझे विश्वासी नहीं हुआ पहली बार दिल्ली जा रही थी आज से सोला साल पहले मेरी पारिवारिक आय थी एक हजार रुप्या महिना खाने का मतलब था रोटी और मिर्च जमीन भी गिर्वी पड़ी हुई थी लग रहा था जिन्दगी यूहीं बीच जाएगी एक रात से दूसरी रात सुबा के बारे में तो सोचना ही छोड़ दिया था जिन्दगी चलती थी बारिश के आसपास भारिश हुई तो एक फसल और देखेंगे नहीं तो पता नहीं फिर मैंने सुना सेवा के बारे में एक कर्ज लिया पाँच हजार रुपे का एक मशीन ली सपनों को सीचने के लिए धीरे धीरे जमीन छुड़ाई उरूई भी बोने लगे मकई और तुएर भी सेवा ने बचत सिखाई दस रुपे से शुरुवात की थी आगे बढ़ती रही चमपा मेरी काम धेनों कभी कभी भाग भी जाती है पर अच्छी है उमीद है एक दिन अपना तबेला होगा आज मेरा घर आधा पक्का है दोनों बेटों के पास मोटर साइकल है थोड़ा तेज चलाते हैं तो खूब डाटती हूं आज खाने की थाली भरी हुई है और मासिक आय है तीज से बैती अपना एक शामियाना है अपने काववालों के साथ खुशिक गमी बाटने के लिए बिना धुए वाला चुला बनाती हूं और मसाले भी बेचती हूं इन बच्चे को पता है माइक्रो एंट्रेप्रेनर क्या होता है चाहती हूं ये सब कुछ सीखे ना मैं खुद स्कूल गई ना मेरा बेटा अब इनी से उमीद है कॉलेज जाएंगे शहर जाएंगे कॉम्पुटर सीखेंगे आसमान को छूलेंगे अब वापस देने का वक्त है अवार्ड के पैसों में से 50,000 सेवा को दिये 32 बचदगत शुरू किये जो अपने लिए किया वो बाके औरतों के लिए भी करना है अपने अंदर की सारी हिम्मत चुठा कर आगे बढ़ना है एक साथ तभी जीत मिलेगी अपने लिए और अपने बच्चों के लिए जिस जिन्दगी को थामने में हमारी उमर निकल गई उसके साथ उड़ेंगे सफर तो अभी शुरू हुआ है पिछले साथ सालों में नंदु बेन के जैसी साथ हजार माइक्रो अंत्रोप्रणर्स ने अवार्ड्स के लिए अप्रिकेशन्स भीजी है जिसमें से बच्चपन प्रतिशत से ज्यादा महिल आए है सिटी माइक्रो अंत्रोप्रणर्स वार्ड्स उन छोटे उद्यामियों के जोश और साहस को सलाम करता है जिनोंने मेहनत करके अपनी जिन्दगी को गरीबी से निकाल कर खुद को, अपनों को और अपने जैसे लोगों को स्वाभिमान का जीवन दिया है